दोस्तों, काफ़ी बार काफ़ी लोगों के द्वारा मुझसे मेरे birds ka jhutha pani मांगा जाता है और वो अपने छोटे बच्चों को पिलाते हैं। और आज जब मैंने इसकी वजह जानने की कोशिश की तो मुझे क्या बताया गया, इसी के बारे में बात करेंगे। नमस्कार भाइयों, मैं आपका दोस्त Mohit pareek और आप देख रहे हैं birds with Mohit YouTube channel. दोस्तों, वैसे मुझे birds रखते हुए आठ साल या उससे ज़्यादा हो चुके हैं। शुरुआत की थी मैंने budgies parrot से और जब से मैं birds रख रहा हूँ तब से आज तक काफ़ी ऐसे लोग हैं जो कि काफ़ी बार मेरे सेटअप पर आते हैं। उनका कहना होता है कि आप अपने birds दिखाएं या काफ़ी बच्चे मेरे सेटअप पर आते हैं मेरे birds देखने के लिए। लेकिन जहाँ तक है मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं किसी को भी अपने birds ना दिखाऊं, क्योंकि आप जानते हैं हम birds रखते हैं इस कारण से कि birds अच्छी ब्रीडिंग करें। और जब अलग-अलग तरीके के लोग बर्ड के पास आएंगे, birds के सेटअप के पास आएंगे, ऐसे में हमारे बर्ड डिस्टर्ब हो सकते हैं। और यही वजह है कि मैंने अपने बर्ड का सेटअप छत के ऊपर क्यों लगाया। दोस्तों, मैंने अपने बर्ड का सेटअप छत के ऊपर इसी कारण से लगाया कि काफ़ी लोग आते थे पहले मेरे बर्ड देखने के लिए। आजकल मैं ज़्यादा किसी को बर्ड नहीं दिखाता। यही वजह मैंने छत के ऊपर सेटअप लगाया, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा आना जाना नहीं रहता है, अपने बर्ड को प्राइवेसी मिलती है। और आप जानते हैं कि हमेशा से ही हमारे birds काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग करते आए हैं, चाहे वो किसी भी तरीके का बर्ड हो, अच्छी से अच्छी ब्रीडिंग होती है हमारे सेटअप पर, क्योंकि मैं ज़्यादा अपने बर्ड को डिस्टर्ब नहीं करता। और आप जानते हैं वैसे मेरे बर्ड काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है। दोस्तों, मैं अपने बर्ड को सुबह आठ बजे के समय ताज़ा पानी, ताज़ा सीड मिक्स और सॉफ्ट फूड देता हूँ। हमेशा एक अलग-अलग तरीके का सॉफ्ट फूड देता हूँ। अगर आप ये जानना चाहते हैं सर्दियों में अपने बर्ड को सॉफ्ट फूड में क्या दिया जाता है, तो इस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी video बना रखा है। आप बीकानेर बर्ड इंफॉर्मेशन चैनल पर जाकर वो video देख सकते हैं। सर्दियों में अपने बर्ड को दिए जाने वाले दस सबसे बेहतरीन सॉफ्ट फूड। दोस्तों, अब अगर बात की जाए कि birds ka jhutha pani काफ़ी लोग अपने बच्चों को क्यों पिलाते हैं और इसकी क्या वजह है। दोस्तों, मैंने जब इसकी वजह जानने की कोशिश की तो मुझे बताया गया जो बच्चे सही तरीके से नहीं बोलते हैं, साफ नहीं बोलते हैं, उनको चिड़िया का जूठा पानी पिलाया जाता है। बस मुझे इसका इतना ही कारण बताया गया कि इससे जो बच्चे सही नहीं बोल पाते हैं वो सही बोलने लगते हैं। आज का ये video बनाने का मकसद यही है। मुझे जब ये बात बताई गई तो मुझे लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या ऐसा होता है, आपने कभी सुना है या इस तरीके से कभी देखा है? और अगर हाँ तो मुझे ज़रूर आप बताएं। और वैसे दोस्तों, आज मेरे सेटअप पर एक छोटा बच्चा आया birds देखने के लिए और इनके पेरेंट्स भी साथ में आए। इससे पहले दिन आए ये शाम के समय, और जब इन्होंने birds का मुझसे साफ पानी मांगा कि बर्ड का जूठा हुआ ताज़ा पानी होना चाहिए, और शाम के समय भी मैं बर्ड को ताज़ा पानी देता हूँ और उस समय मैंने बर्ड को ताज़ा पानी दे दिया। आप जानते हैं, काफ़ी बार बर्ड क्या करते हैं, पानी जब पड़ा रहता है तो पानी ख़राब हो जाता है। बर्ड जब सीड खाते हैं, सॉफ्ट फ़ूड खाते हैं, वो पानी में गिरा देते हैं। और वहीं क्या होता है, रात के समय जब हम बर्ड्स के पिंजरे से, कॉलोनियों से पानी निकाल देते हैं तो सुबह तक बर्ड प्यासे होते हैं। और सुबह जैसे ही बर्ड के केजेस में, कॉलोनी में पानी का बर्तन रखा जाता है तो सभी बर्ड फ़ौरन उतर आते हैं नीचे और काफ़ी जल्दी से पानी पीने लगते हैं। और उसी के बाद से ही उस पानी को अगर हम निकाल दें तो वो पानी ख़राब नहीं होता। तो उसी तरीके से मैंने उस पानी को निकाला और उनको दिया। और बाकी आप जानते हैं हमारे बर्ड्स कितने हेल्थी हैं और रेगुलर काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग चल रही है हमारे सेटअप पर। सभी बर्ड बिल्कुल फिट हैं और सर्दियों से मैं अपने बर्ड को हर तरीके से बचाता आ रहा हूँ। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि सर्दियों में अपने बर्ड को कैसे बचाना होता है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें इसके बारे में। मैं प्रॉपर एक वीडियो बना दूंगा और वैसे आपको इस टॉपिक पर मेरे काफ़ी जो है पुराने वीडियो मिल जाएंगे। तो आज के इस video में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए video नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड का ख्याल रखें। Bye bye friends.